हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel exam for you में। गाइस गाइस आपका UKPSC SI पटवारी और लेखपाल का 8 जनवरी का फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो चुका है और फर्स्ट शिफ्ट में आपके जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं इस वीडियो में मैं आपको कवर कराने जा रहा हूं। अगर गाइस आपका नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम होना है तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना, क्योंकि यहीं से ही आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दो से तीन क्वेश्चन यहाँ पर आपके रिपीट होते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि जो भी शिफ्ट होगी सभी का एनालिसिस आप सबसे पहले यहीं पर देख पाओगे। तो देख लेते हैं गाइस क्या क्या क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। एक क्वेश्चन आया था यूके यानी डॉक्टर हर्षवंती बिष्ट को अर्जुन पुरस्कार कब मिला? तो ये दिया गया 1981 में। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर था अगर आपने बी पर टिक किया होगा। एक क्वेश्चन पूछा गया था गाइस, चंद्रप्रभा एतवाल को रंग रत्न अवार्ड कब मिला? तो 1993 आपका राइट आंसर था, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया गाइस आपकी फर्स्ट शिफ्ट में। बछेंद्री पाल को महिला शिरोमणि सम्मान कब मिला? यह मिला 1997 में। ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर था गाइस। गाइस वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो जल्दी से लाइक करते हुए चलेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जरूर चलेंगे, क्योंकि आप पर आपको हर एक शिफ्ट का एनालिसिस देखने को मिलेगा। राज्य में पर्वतीय विकास विभाग का गठन कब हुआ? तो ये किया गया 1972 में। ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर था। एक क्वेश्चन पूछा गया था, राज्य में ओली परियोजना का शुभारंभ कब हुआ? तो ओली परियोजना का शुभारंभ हुआ आपका 1983 में। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर था गाइस। गाइस जिसका भी नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम होना है वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना, यहीं से ही आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सरस्वती पत्रिका के संपादक नहीं रहे हैं? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी नहीं रहे हैं। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन पूछा गया था, खड़ी बोली के सर्वप्रथम लोकप्रिय कवि माने जाते हैं, तो कौन माने जाते हैं? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। तो डी आपका राइट आंसर था गाइस इसमें। एक क्वेश्चन आपका आया था, ज्ञानमार्गी शाखा के कवियों को किस नाम से पुकारा जाता था? तो किस नाम से पुकारा जाता है? संत कवि के नाम से। ऑप्शन डी इसमें आपका करेक्ट आंसर है। एक क्वेश्चन आया था, ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जाता है, तो ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया जाता है? यह दिया जाता है भारतीय भाषा में साहित्यकारों के रचनात्मक लेखन हेतु, यानी ऑप्शन सी इसमें आपका करेक्ट आंसर था। गाइस वीडियो हेल्पफुल हो रही है तो जल्दी से लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फर्स्ट शिफ्ट का आपका एग्जाम समाप्त हुआ है 8 जनवरी का, UKPSC SI और पटवारी का। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखते हुए चलना और शेयर जरूर कर देना सभी के साथ, ताकि सभी दोस्तों की आपकी हेल्प हो सके। ज्ञान पुरुष ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले हिंदी के प्रथम साहित्यकार है, तो कौन है?
Sumitra Nandan Pant, option C आपका राइट आंसर था गाइस इसमें। एक क्वेश्चन था, फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया? तो चंद्रगुप्त सेकंड के शासनकाल में आया था फाह्यान भारत, यानी डी आपका राइट आंसर था। हर्षवर्धन के समय में कौन सा चीनी यात्री भारत आया था? तो कौन आया था? हुएन तसांग आया था, यानी इसमें ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर था। एक क्वेश्चन आया था गाइस, अल्बरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? तो ये था गजनवी के, तो महमूद गजनवी आपका राइट आंसर था, option number A. Next question एक पूछा गया था, दक्षिण अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था? तो यह आया था तुगलक, यानी मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन पूछा गया था, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? तो ये कब हुई थी? अट्ठारह सौ इकसठ ईस्वी में, यानी ऑप्शन नंबर इसमें डी आपका करेक्ट आंसर था गाइस। तो गाइस ये थे आपके UKPSC SI PATWARI और लेखपाल का जो आपका 8 जनवरी का 1st shift का एग्जाम समाप्त हुआ है, उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बच्चों ने अभी तक हमारे पास भेजे हैं इस वीडियो में मैंने आपको कवर कराया। अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हुई है तो जल्दी से लाइक कर दें, अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें, और अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो EXAM 4U चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑन कर लेना, ताकि आपको यहाँ पर हर एक एग्जाम का हर एक शिफ्ट का एनालिसिस समय पर देखने को मिलता रहेगा। गाइज हम आपको 100% सटीक एनालिसिस कराते हैं और विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स के साथ कराते हैं ताकि आपकी हेल्प हो सके। यहाँ से जो भी क्वेश्चन आपका बने आप वो गलती ना करके आओ। तो वीडियो को सभी के साथ शेयर जरूर कर देना ताकि आपके सभी दोस्तों की हेल्प हो सके, उन्हें भी पता चल जाए किस टाइप के क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे हैं। तो गाइज इस वीडियो में इतने, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।